Hello students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में दिल्ली के मेहरौली का लौह स्तंभ लेख के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके और आप एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। देखिए स्टूडेंट्स, इस इन हमारा जो यूट्यूब चैनल है इस पर जो भी वीडियो वो सारे के सारे इतिहास विषय से संबंधित जो महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं उनके बारे में हमने बनाए हैं, जो आपकी एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे। तो आप हमारे YouTube channel India old age को अच्छे से देखिएगा वीडियोज़ को, ताकि आप आपकी एग्जाम में हेल्प हो सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं दिल्ली के मेहरौली का लौह स्तंभ लेख। दिल्ली में मेहरौली नामक स्थान से यह लौह स्तंभ प्राप्त हुआ है, जो कुतुबमीनार के समीप स्थित है। इसमें चंद्र नामक किसी राजा की उपलब्धियों का वर्णन तीन श्लोकों के अंतर्गत किया गया है, जिसका सारांश इस प्रकार है। देखिएगा, जिसने बंगाल के युद्ध क्षेत्र में मिलकर आए हुए अपने शत्रुओं के एक संघ को पराजित किया था, जिसकी भुजाओं पर तलवार द्वारा उसका यश लिखा गया था, जिसने सिंधु नदी के सातों मुखों सातों मुखों को पार कर युद्ध में बाहलिकों को जीता था, जिसके प्रताप के सौरभ से दक्षिण का समुद्र तट अब भी सुवासित हो रहा था। अभिलेख के अनुसार जिस समय यह लिखा गया वह राजा मर चुका था, किंतु उसकी कीर्ति इस पृथ्वी पर फैली हुई थी। उसने अपने बाहुबल से अपना राज्य प्राप्त किया था तथा चिरकाल तक शासन किया। भगवान विष्णु के प्रति महती श्रद्धा के कारण विष्णुपद नामक पर्वत पर उसने विष्णुध्वज की स्थापना की थी। यह अपने आप में प्राचीन भारतीय धातुक्रम की पराकाष्ठा है। यह कथित रूप से राजा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से निर्माण कराया गया। इस स्तंभ की ऊंचाई लगभग सात मीटर है और पहले हिंदू व जैन मंदिर का एक भाग था। यह तेरहवीं सदी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने मंदिर को नष्ट करके कुतुबमीनार की स्थापना की। इस लेख में तिथि अंकित नहीं है, न तो राजा का पूरा नाम मिलता है और न ही कोई वंशावली दी गई है। फलस्वरूप इस राजा के समीकरण के प्रश्न पर विद्वानों में मतभेद है। प्राचीन भारतीय इतिहास में चंद्रगुप्त मौर्य से लेकर चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य तक चंद्र नामधारी जितने भी शासक हुए हैं, उन सबके साथ मेहरौली लेख के चंद्र का समीकरण स्थापित करने का विद्वानों ने भिन्न भिन्न प्रयास किया है। इस लेख की लिपि गुप्तकाल की है। देखिएगा, लोहा स्तंभ में वर्णित राजा चंद्र की पहचान। इतिहासकारों ने मेहरौली के लोहा स्तंभ को सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में रखा है और लोहा स्तंभ में वर्णित राजा चंद्र को चंद्रगुप्त द्वितीय से जोड़ दिया है। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि उस लोहा स्तंभ में जो लेख है वो गुप्त लेखों की शैली का है और कुछ कहते हैं कि चंद्रगुप्त द्वितीय के धनुर्धारी सिक्कों में एक स्तंभ नजर आता है जिस पर गरुड़ है, पर वह स्तंभ कम और राजदंड अधिक नजर आता है। लोहा स्तंभ के अनुसार राजा चंद्र ने वंग देश को हराया था और सप्त सिंधु नदियों के मुहाने पर वहलिकों को हराया था। जेम्स फर्ग्यूसन जैसे पश्चिमी इतिहासकार मानते हैं कि यह लोहा स्तंभ गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय का है। कुछ इतिहासकारों के अनुसार यह स्तंभ सम्राट अशोक का है, जो उन्होंने अपने दादा चंद्रगुप्त मौर्य की याद में बनवाया था। इस संबंध में एक तथ्य और है कि राजा चंद्र शब्द की पहचान सूर्यवंशी राजा रामचंद्र से भी है, जिनका साम्राज्य लंका के समुद्र तट तक था। ठीक है, तो देखिएगा इसमें ये भी, ये जो लोहा स्तंभ है इसके बारे में एक बात ये भी है कि इस पर अभी तक जंग नहीं लगा है, तो ये उस समय के लोहे की जो खूबी है उसको दर्शाता है। और इसी प्रकार से हम आपको आगे के वीडियोज़ में और भी जो जानकारी है वो प्रदान करेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।